जैसरी क्रिस्ना फ्रेंड्स कैसे हैं आप सल देखिए फ्रेंड्स यह मैं आपके लिए एक हाफ जाके फ्लेक आई हूँ जो कि बहुत सुन्दर है बहुत ही प्यारी बहुत ही अच्छी फिडिंग है आईए पहले हम इसको दोनों तरफ से देखनेते हैं यह हमारा आगे का है देखो और यह हमारा पीछे का है बैक साइड है इसमें आईए मैं सबसे बहले यह पीछे से आपको दिखाया है इसे को बताना सुरू बढ़ती हूं यह मैंने नब्वे फंदे डाले हैं और नो नंबर की सलाई से बुना है और इसलिए क्योंकि यह उल्टे-उल्टे होते है तो यह फैलते जादा है तो इसमें हमें जादे फंदे नहीं डालने हमें इस बात का धियान रखें जो भी हम उल्टा बना रहे हैं तो उसमें जादे फंदे नहीं डालने चाहिए क्योंकि वह फैलता है और यह प्लेन हमारा साधा होता यह हमारा नहीं फैलता तो यह मैंने बीच बीच में दस उल्टे हैं, एक सीधा है, दस उल्टे हैं, एक सीधा है, फिर उसी के ऊपर यहां बीच में पांच इधर, पांच इधर, एक हमारा यह है, तो यह हमारे 11 ही हो जाते हैं, इसी तरीके से हमने एक के ऊपर, एक के ऊपर काट काट की हिसा डाला हुआ है, और य यहां तक प्लेन रखा है लंबाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं कितना लंबा कितना छोटा कितना बड़ा आपको बनाना है और यह मैंने मुद्धे जब मुद्धे काटे हैं तो पूरी एक गुनाई डालके फिर यह मुद्धे मैंने काटने सुरू किये तो इससे हमारा यह एक अलगी यूनीक सा डिजाइन बन जाता है जो कि बहुत ही सुन्दा लग रहा है और यह हमारा आगे का है इसमें मैंने यह हमारे 60 फंदे हैं 10 फंदे हमारे पट्टी के हैं इसका भी वही है जितना हमारा यह पीछ लंबा था उतना ही हमने यहां पे रखा है और इसको प्लेन बनाते हुए यहां भी मैंने वही उसी जरीके से सब काटे हैं तो यह बहुत सुन्दा लग रहा है और यह सुई वाला गला बनाया है तो हमेशा ध्यान लखेंगे जितने भी हम फंदे घटा रहे हैं हर कुंदे में से एक एक फंदा आप उठाएं कभी भी न छोटा होगा न बड़ा होगा एक बार गिन जरूर लें आगे भी पीछे भी यह वीडियो मेरी पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें ओके बाय थाइंक्यू